Hello guys, welcome to Stay Smart. तो गाइस ये हमारे ब्लॉगिंग सीरीज की सेकंड वीडियो है गाइस। इससे पहले वाली वीडियो में हमने सीखा कि हम कैसे ब्लॉगर पर अपना एक फ्री में ब्लॉग बना सकते हैं और हमने सीखा कि .blogspot.com और .com के बीच में क्या फ़र्क होता है और हमने सीखा hosted account and non hosted account में क्या डिफरेंस होता है और साथ ही साथ हमने ये भी सीखा कि हम कैसे .com वाला डोमेन बड़ी चीप प्राइस में बाई करके हम कैसे अपने ब्लॉग के साथ उसे कनेक्ट कर सकते हैं और हमने एक good looking SEO friendly theme के बारे में भी जाना उस वीडियो में। तो गाइज अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख सकते हो। तो ये ब्लॉगर सीरीज की सेकंड वीडियो है, तो फर्स्ट वीडियो वो है तो आप उसे जरूर देखें, उसके बाद इस वीडियो को आप फॉलो करिए। तो गाइज ये वीडियो वहीं से शुरू होगी जहां पर फर्स्ट वीडियो का एंड हुआ था। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ब्लॉगर की कुछ बेसिक बट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में, क्या आपको ब्लॉगर में करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए, ताकि आपका ब्लॉग, आप जो भी लिखो आपका पोस्ट वो सर्च इंजन में आए। मैंने आपको लास्ट वीडियो में एक थीम दी थी, तो उस थीम को आज हम इस वीडियो में अच्छे से कस्टमाइज करने वाले हैं। तो गाइज अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो गाइज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो ये रहा हमारा ब्लॉगर का डैशबोर्ड। तो हमने लास्ट वीडियो में जो ब्लॉग बनाया था डेमो ब्लॉग, तो ये उसी का डैशबोर्ड है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर एक बार व्यू ब्लॉग पर क्लिक करके हम देख लेते हैं ये हमारा जो डेमो ब्लॉग था वो किस तरह से लग रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का लुक हमें यहाँ पर मिल रहा है थीम को इंस्टॉल करने के बाद। तो हम इसे कट कर देते हैं और ये रहा आपका डैशबोर्ड। तो आपको ना सबसे पहले अपने ब्लॉग की कुछ सेटिंग्स करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, ब्लॉग आप जब बना लेते हो तो उसमें कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग के साथ वो आता है। तो न्यू ब्लॉगर्स जो होते हैं वो इन सेटिंग्स को नहीं करते, शायद उन्हें नहीं पता होता, या फिर अगर उन्हें पता भी हो तो शायद वो अरे इससे क्या होगा ऐसा बोलकर शायद वो ये सेटिंग्स को नहीं करते। बट ये सेटिंग्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप कुछ लिखते हो तो वो सर्च में आने में ये सेटिंग्स बहुत आपकी मदद करती है। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर आना है और सेटिंग्स पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो मेटा टैग्स, यानी कि ये होती है आपकी मेटा टैग डिस्क्रिप्शन, यानी कि आपका ब्लॉग किस पर है, आपके ब्लॉग पर आप क्या बताओगे, आप अपने ब्लॉग किससे रिलेटेड है आपका ब्लॉग, तो वो सब आपको यहाँ पर मेटा टैग डिस्क्रिप्शन में लिखना होगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर गूगल पर चलकर कुछ भी एक सर्च करके आपको दिखाता हूँ मेटा टैग डिस्क्रिप्शन एक्चुअली होता क्या है। तो how to make money मैं यहाँ से सर्च कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो आपके सामने ऐसे इतने सारे रिजल्ट्स आ जाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो top ways to make money online and offline, no risk match, मतलब ये जो है ये जो है ये है आपका मेटा टैग डिस्क्रिप्शन। तो ये सिर्फ मेटा टैग डिस्क्रिप्शन मतलब सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, लेकिन ये सर्च इंजन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। यानी कि ये आपने ब्लॉग के बारे में यहाँ पर बता रहे हैं, तो उसी तरह का आपको यहाँ पर मेटा टैग डिस्क्रिप्शन देना होता है। तो यहाँ पर फिलहाल ये डिसेबल है, तो आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है। एडिट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एस पर क्लिक करना है और एस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो 150 कैरेक्टर तक आप अपना मेटा टैग डिस्क्रिप्शन जो है वो लिख सकते हो। तो यहाँ पर आप अपने ब्लॉग से रिलेटेड, अपने वेबसाइट से रिलेटेड आप यहाँ पर लिखिए, जो कि सर्च इंजन में भी आए। तो मैंने यहाँ पर कुछ अपने ब्लॉग से रिलेटेड लिखा है, तो मैं उसे कॉपी करके मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर पेस्ट करके, तो मैंने उसे कॉपी कर लिया। अब मैं यहाँ पर से इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने लिखा blogging tips, how to make money online, how to earn online, how to make Android apps, blogging tips वगैरह। मतलब इस तरह का जो आप अपने वेबसाइट पे बताने वाले हो वो आपको मेटा टैग डिस्क्रिप्शन में लिखना होगा। तो लिखने के बाद 150 कैरेक्टर तक आप लिख सकते हो। लिख देने के बाद यहाँ पर सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये है आपका मेटा टैग डिस्क्रिप्शन। तो हमने यहाँ पर मेटा टैग डिस्क्रिप्शन दे दिया। ये जो मेरे ब्लॉग का नेम है डेमो ब्लॉग, ये मुझे पहले चेंज करना चाहिए था, मैंने पहले मेटा टैग डिस्क्रिप्शन के बारे में आपको बता दिया। चलो कोई नहीं, अब यहाँ से मैं आता हूँ बेसिक पर। मैंने ये डेमो ब्लॉग बनाया था, तो मैं अब यहाँ पर से चेंज करता हूँ how to make money. तो मैंने अपने ब्लॉग का नाम रखा है how to make money. तो इसके हिसाब से, इससे रेलेवेंट, मतलब मेरा वेबसाइट है how to make money, यानी कि मैं मनी मेकिंग टिप्स यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो इसीलिए आपका जो ब्लॉग का नेम होगा, जो आपका ब्लॉग होगा, उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर मेटा टैग डिस्क्रिप्शन देना है। तो आप यहाँ पर देखिए how to make money, यानी कि मैं मनी मेकिंग के बारे में टिप्स बताने वाला हूँ अपने ब्लॉग पर। तो मेरा ब्लॉग का नेम है how to make money और यहाँ पर आप देखिए मेटा टैग डिस्क्रिप्शन में मैंने वही बताया है, blogging tips, how to make money online, how to earn online, यानी कि ये टाइटल से बिल्कुल मैच करता है। तो आपका जो टाइटल होगा उससे मिलता जुलता आप अपना मेटा टैग्स में डिस्क्रिप्शन दीजिए। अब ऐसा नहीं है कि आपका ब्लॉग है टेक्निकल पर और आप कुछ दे रहे हो जैसे बॉलीवुड, टॉलीवुड, ऐसा नहीं करना। आप अपने ब्लॉग पर जो बता रहे हो वही आपको यहाँ पर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, नीचे यहाँ पर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हो custom robo tags, header tags, ये आपको यहाँ पर डिसेबल मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर यह डिसेबल है। तो आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है। एडिट पर क्लिक करके आपको यहाँ पर एस पर क्लिक करना है और एस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफियरेंस आता है। तो आपको यहाँ पर बिल्कुल बड़े ध्यान से देखिए, मैं यहाँ पर जिन्हें जिन्हें टिक कर रहा हूँ आपको भी उसे ही सेलेक्ट करना है, उसे ही टिक करना है। तो बिल्कुल भी यहाँ पर मैं जिन्हें टिक कर रहा हूँ आपको वही करना है। आप अगर थोड़ी सी भी छेड़छाड़ कर दोगे इसमें, मतलब कुछ एक्स्ट्रा लगा दोगे या फिर कुछ कम तो शायद आपका ब्लॉग रैंक नहीं करेगा, मतलब सर्च में नहीं आएगा। तो बिल्कुल आप ध्यान से यहाँ पर देखिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफियरेंस होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऑल पर, और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है नो डीपी पर, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है नो इंडेक्स पर, और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है नो डीपी, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है ऑल पर, और फिर यहाँ पर क्लिक करना है नो डीपी पर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, होम पेज में आपको क्लिक करना है ऑल पर और नो डीपी पर, अचीव एंड सर्च पेजेस पर क्लिक करना है no index and no DP पर, और फिर डिफॉल्ट पोस्ट पर क्लिक करना है आपको ऑल एंड नो डीपी पर। उसके बाद आपको सेव कर देना है। बस आपको ये ब्लॉगर की सेटिंग्स इंपॉर्टेंट है जो मैंने बताई है, वही आप बस उसे ही सेलेक्ट कीजिए, दूसरे को सेलेक्ट ना करिए और किसी को मिस भी ना करिए। और आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे और भी ऑप्शंस है, तो मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताऊंगा ये क्या है और आपको करके भी दिखाऊंगा ये कैसे है। तो अब आपने ब्लॉगर की जो बेसिक सेटिंग्स है वो तो आपने कर ली। अभी फ़िलहाल आपके ब्लॉग पे पोस्ट नहीं है तो आप ज़्यादा सेटिंग्स आप नहीं कर सकते, तो धीरे धीरे हम आगे देख लेंगे। तो गाइस आपने ब्लॉगर की सेटिंग्स तो यहाँ पर कर लिए। अब एक बार हम यहाँ पर व्यू ब्लॉग पर क्लिक करके हम अपने ब्लॉग को देख लेते हैं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो आपका जो ब्लॉग है कुछ इस तरह का लग रहा होगा। तो गाइस अब हमें यहाँ पर बनाना होगा अपने ब्लॉग के पेजेस। जी हाँ गाइस, जी हाँ दोस्तों, जब तक हम अपने पेजेस ना लगाएं हमारा जो एडसेंस है वो अप्रूवल नहीं देगा। तो हमें यहाँ पर 4 पेजेस बनाना होगा। तो चलिए गाइस हम देख लेते हैं और बना लेते हैं अपने 4 पेजेस। तो सबसे पहले आपको आना है ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर, और डैशबोर्ड पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो पेजेस। तो आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्रिएट ए न्यू पेज पर क्लिक कर दीजिए, और क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर 4 पेजेस बनाना है। तो फर्स्ट आप यहाँ पर बना लीजिए about us, AB about us. तो आपको यहाँ पर अपने बारे में, आप क्या करते हो, आप कौन हो, और आपको अपने वेबसाइट के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। फॉर एग्जाम्पल आप कौन हो, आप क्या करते हो और आप अपने वेबसाइट पर क्या बताने वाले हो वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो मैंने यहाँ पर कुछ टाइप करके रखा है, तो मैं उसे कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पर पेस्ट करूँगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर लिखा है hey everyone, welcome to my blog www.hindischoolonline.com। ये मेरा ब्लॉग है, चाहे तो आप विजिट कर सकते हो। A blog that will show you the way to success. My name is Salman, a full time blogger from India. नहीं हूँ फुल टाइम बट लिखा है living my own life without boss, Running this blog with an intention to create a, मतलब इस तरह का आपको कुछ भी लिखना है अपने ब्लॉग के बारे में। बस ये इतना ही नहीं होना चाहिए, आपको यहाँ पर और भी ऐड करना, मतलब आप चाहे तो अपने बारे में और भी बता सकते हो और अपने वेबसाइट के बारे में आप और भी बता सकते हो कि आप मतलब क्या कर बताने वाले हो, अपने वेबसाइट पर क्या सिखाओगे आप, वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर अब टाइम वेस्ट ना हो इसीलिए मैं आपको यहाँ पर जस्ट इसे ही कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो इस तरह का आपको एक अबाउट अस का पेज बना लेना है। बना लेने के बाद बस आपको इसे पब्लिश कर देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर न्यू पेज पर क्लिक करना है। न्यू पेज पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अब पेज बनाना है प्राइवेसी पॉलिसी। तो आपको यहाँ पर अपने ब्लॉग से रिलेटेड प्राइवेसी एंड पॉलिसी के बारे में लिखना है, जो कि मतलब आप अपने ब्लॉग पर जो बताओगे उसमें अदर वेबसाइट्स के लिंक्स होंगे, तो मैं अब आपको यहाँ पर ज़्यादा नहीं समझाऊंगा, बट डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक प्राइवेसी पॉलिसी का पेज दूंगा, आप उसे पढ़ के समझ सकते हो। तो मैंने यहाँ पर कुछ टाइप करके रखा है, मैं उसे कॉपी करता हूँ और कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइवेसी पॉलिसी। तो मैंने यहाँ पर जो लिखा है वो आप देख सकते हो, वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हो। अब वीडियो लंबी होगी तो मैं इसीलिए आपको यहाँ पर नहीं पढ़ के बता सकता, बट डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ज़रूर दे दूंगा, तो आप उसे पढ़ के अच्छे से समझ सकते हो। उसके बाद आप अपने प्राइवेसी पॉलिसी जो पेज है आप उसे अच्छे से लिख सकते हो। तो उसके बाद आपको यहाँ पर से पब्लिश कर देना है। पब्लिश करने के बाद आपने दो पेजेस तो बना लिए हैं, privacy policy and about us. तो अब आपको यहाँ पर बनाना है डिस्क्लेमर। डिस्क्लेमर मतलब आपको यहाँ पर अपने ब्लॉग से रिलेटेड कुछ डिस्क्लेमर अगर हो तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। फॉर एग्जांपल आपके ब्लॉग के कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। मतलब आपके ब्लॉग पर जब विजिटर आकर पढ़ता है तो उसे क्या टर्म्स एंड कंडीशन मिलने, मतलब क्या टर्म्स एंड कंडीशन आप देना चाहते हो वो आपको यहाँ पर डिस्क्लेमर में लिखना होगा। तो मैं यहाँ पर मैंने कुछ टाइप करके रखा है तो मैं इसे कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करके आपको दिखाता हूँ और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं, आप जाके अच्छे से पढ़ सकते हो। तो डिस्क्लेमर पेज कुछ इस तरह का होता है। This disclaimer notice applies to everyone who visit this website and you are agreeing to comply with all those terms and condition mentioned here together with our privacy policy. तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का लिखना होता है, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से अच्छे से पढ़ के अच्छे से समझ के आप अपने डिस्क्लेमर लिख सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर से पब्लिश कर देना है। अब उसके बाद आपको एक लास्ट पेज बनाना है जिसका नाम है कॉन्टैक्ट अस। तो आपको कॉन्टैक्ट अस पेज अब बनाना है। ये जो कॉन्टैक्ट अस पेज है, जिस तरह से आपने अभी नॉर्मल पेजेस बनाए हैं ये वैसे नहीं बनता। इसके लिए आपको जाना होगा गूगल पर, और गूगल पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा ईमेल मी फॉर्म।
और सर्च कर दें। जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो फर्स्ट लिंक आई है आपको इसे ओपन कर लेना है और ओपन कर लेने के बाद आप यहाँ पर से साइन अप मतलब साइन इन कर लीजिए। इस वेबसाइट पर साइन अप कर लेने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेरेंस आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने 4 पेजेस का सैंपल यहाँ पर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कॉन्टैक्ट फॉर्म, तो आपको इस पर क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने एक कॉन्टैक्ट पेज का मतलब एक फॉर्म यहाँ पर बन रहा है आपका। तो आप यहाँ पर देख सकते हो name, first name, last name आपको यहाँ पर रहने देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो ईमेल, तो आपको इसे रिकमेंडेड रखना है तो इसे रहने देना है। उसके बाद कंपनी, मतलब कंपनी सभी की नहीं होती तो आपको इसे यहाँ पर से डिलीट कर देना है, यस। और उसके बाद आप देख सकते हो फ़ोन नंबर, मतलब फ़ोन नंबर भी कोई देता नहीं है, बस रख के फ़ायदा कुछ है नहीं, तो आपको इसे भी डिलीट कर देना है। और कर देने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो मैसेज, तो यहाँ पर आप देखिए रिक्वायर्ड, तो आपको यहाँ पर ये इस पर क्लिक करना है रिक्वायर्ड, मतलब जब तक कोई मैसेज टाइप नहीं करेगा आपको मेल नहीं आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मेल, तो आपको इस पर भी रिक्वायर्ड रख देना है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो नेम, ये जो है ना आपको इस पर भी रिक्वायर्ड रख देना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर एक कैप्चा फिल करने को बोल रहा है, मतलब ज़्यादातर लोग अब फिल नहीं करते तो आपको इसे हटा देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद आप देखिए यहाँ पर आपका नेम होगा विजिटर का, उसके बाद उसकी ईमेल आईडी होगी और जो आपसे वो कहना चाहता है, जो कांटेक्ट करना चाहता है। और उसके बाद आपको आना है यहाँ पर सेटिंग्स पर, फॉर्म सेटिंग्स पर, और यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रॉम टाइटल, तो आपको यहाँ पर आपके ब्लॉग का नेम देना है। फॉर एग्जाम्पल मेरे ब्लॉग का नाम है hindischoolonline.com, तो मैं यहाँ से दे देता हूँ। हाँ, यहाँ पर दे देने के बाद डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पर कुछ भी दे सकते हो, कुछ इस तरह से आपको लिख देना है। और लिख देने के बाद आपको अब यहाँ पर से सेव फॉर्म पर क्लिक कर देना है। और आप जैसे ही सेव फॉर्म पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का आएगा। तो आप यहाँ पर modify email notification for this form पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो आपका जीमेल आईडी आपको यहाँ पर नज़र आ रही होगी। जब भी आपको कोई मतलब कांटेक्ट करने की कोशिश करेगा तो आपके इसी मेल पर मेल जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सेव चेंजेस पर क्लिक कर देते हैं आपके सामने यहाँ पर 3 ऑप्शंस आते हैं, तो आप यहाँ पर से इन पर क्लिक करके देख सकते हो। तो अब हम देखेंगे नहीं, सीधा शेयर पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप शेयर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर इतने सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो फुल कोड, तो आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर से इसे कॉपी कर लेना है। और कॉपी कर लेने के बाद अब आपको आना है ब्लॉगर पर। और ब्लॉगर पर आने के बाद आपने अभी जो पेज बना रहे थे आप कॉन्टैक्ट अस, तो यहाँ पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर HTML पर क्लिक करना है और उसके बाद ये जो दिख रहा है आपको इसे डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद आपने अभी जो कॉपी किया था उसे आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट कर देने के बाद आपको यहाँ पर आना है, फिर कंपोज पे आना है। आपने HTML पे गए थे आप, तो आपको यहाँ पर आना है फिर से। यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ईमेल मी फॉर्म, आपको इसे डिलीट कर देना है। और डिलीट कर देने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके ब्लॉग का नेम है, तो आपको इसे बोल्ड कर देना है और चाहे तो आप इसे थोड़ा बड़ा यहाँ से आप कर सकते हो, तो ये कर देना है। और ये करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो पावर्ड बाय EMF HTML, तो ये मतलब कुछ अलग ही लग रहा है, तो आपको इसे हटाकर यहाँ पर आपको अपने ब्लॉग का नेम दे देना है, अगर आप देना चाहो तो, या फिर आप चाहो तो आप उसे भी हटा सकते हो। ये दे देना है। उसके बाद यहाँ पर से जस्ट आपको पब्लिश कर देना है। तो अब आपने यहाँ पर अपने चारों पेजेस तो बना लिए हैं, लेकिन अब इन चारों पेजेस को आपको अपने ब्लॉग पर लगाना होगा। I mean to से यहाँ पर एक बार व्यू ब्लॉग पर क्लिक कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो चार पेजेस यहाँ पर नजर आ रहे हैं आपको, होम, एडवर्टाइजमेंट इस तरह के, तो आपको इन्हें हटाकर आपको अपने पेजेस आपने जो बनाए हैं वो आपको लगाना होगा। तो इसके लिए आपको आना है ब्लॉगर पर, और ब्लॉगर पर आने के बाद आपको यहाँ पर थीम्स पर क्लिक करना है और उसके बाद एडिट HTML पर क्लिक कीजिए। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कहीं पर भी क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड पर प्रेस करना है CLRTF। Press करने के बाद आपको यहाँ पर एक सर्च बॉक्स ओपन होगा, तो आपको वहाँ पर लिखना है कॉन्टैक्ट और एंटर कर मार देना है, सर्च कर देना है। तो आप जैसे ही एंटर कर देते हो तो आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हो कॉन्टैक्ट, यानी कि आपके जो पेजेस है वो यहाँ पर आ गए हैं आपके सामने। तो आपको चाहिए होम, आपको एडवर्टाइजमेंट नहीं चाहिए, आपको चाहिए यहाँ पर से एडवर्टाइजमेंट को यहाँ पर से आपको हटा देना है। और हटा देने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है अबाउट, और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो नेक्स्ट पेज है न्यूज़। न्यूज़ नहीं चाहिए तो हम न्यूज़ को भी हटा लेते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे प्राइवेसी पॉलिसी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो तीन पेजेस हुए हैं यहाँ पर, अबाउट, प्राइवेसी पॉलिसी, कॉन्टैक्ट, यानी कि डिस्क्लेमर यहाँ पर नहीं आया है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर से इसे इस तरह से, सॉरी, इस तरह से आपको यहाँ पर कॉपी करना है। आप देखिए यहाँ पर इस तरह से आप कॉपी करिए और कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर आपको उसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट कर देने के बाद यहाँ पर से आपको कॉन्टैक्ट जो मैंने कॉपी किया है उसे आपको यहाँ पर से डिलीट कर देना है। यहाँ पर आपको लिखना है डिस्क्लेमर लिख देने के बाद अब आप देख सकते हैं आपके चारों पेजेस भी यहाँ पर बन गए हैं। और आपको यहाँ पर से अपने पेजेस पर जाना है। एक बार न्यू टैब में अपने पेजेस को ओपन कर लीजिए और ओपन कर लेने के बाद अभी अभी आपने जो चार पेजेस को बनाया है आप उन चार पेजेस को एक बार व्यू कर लीजिए, मतलब न्यू टैब्स में खोल लीजिए, ओपन कर लीजिए। ओपन कर लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो यह है हमारा प्राइवेसी पॉलिसी। तो आपको यहाँ पर इसका URL copy कर लेना है। आप अपने URL को कॉपी कर लीजिए। कॉपी कर लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो अबाउट, यानी कि अबाउट पेज है ये हमारा। तो आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर आप देखिए केयरफुली, आपको यहाँ पर से सिर्फ हैश जो यहाँ पर है हैश, आपको उसे डिलीट करना है और अपने पेज का URL आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। वैसे ही आप बाकी सारे पेजेस को भी कर लीजिए। और पेस्ट कर देने के बाद आप यहाँ पर से सेव थीम को पे क्लिक करके अपनी थीम को जो है वो सेव कर लीजिए। और सेव कर लेने के बाद अब आप यहाँ पर से एक बार अपने ब्लॉग को व्यू ब्लॉग करके आप देख सकते हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपके जो यहाँ पर दूसरे पेजेस नज़र आ रहे थे वो अब हट चुके हैं, आपके जो आपने बनाए हैं वो पेजेस आ रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कॉन्टैक्ट, तो आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करके देखना है कि आपका कॉन्टैक्टस पेज आ रहा है या नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपका जो कॉन्टैक्टस फॉर्म है वो आ रहा है। और बाकी सारे पेजेस को भी आप देखिए कोई मिस्टेक हुई है क्या, तो यहाँ पर कोई मिस्टेक हुई नहीं है, जो भी सारे पेजेस यहाँ पर प्रॉपरली आ रहे हैं। तो बस इस तरह से आपको अपने पेजेस को अपने ब्लॉग पर लगाना है। तो अब आपके जो ब्लॉग के पेजेस है वो लग गए हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो आपका जो ब्लॉग है कुछ इस तरह का है। आप यहाँ पर देख सकते हो होम, मेन्यू 1, ड्रॉप मेन्यू, यहाँ पर आप देख सकते हो ड्रॉप डाउन मेन्यू है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो सारी चीज़ें हैं हमें उसे कस्टमाइज़ करना होगा। तो अब चलिए हम चलते हैं ब्लॉगर पर। और ब्लॉगर पर आने के बाद सेम मतलब आप अभी आए थे थीम पर, फिर उसके बाद एडिट HTML, तो आपको वहीं पर आना है। यहाँ पर आपने सर्च किया था कॉन्टैक्ट, तो आपको यहाँ पर सर्च करना है मेन्यू 1, आपको सर्च कर देना है। और आप जैसे ही सर्च करते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो मेन्यू 1, तो आप यहाँ पर देख सकते हो मेन्यू 1, जो कि एक मिनट यहाँ पर आप देख सकते हो मेन्यू 1 ये है। तो यहाँ पर ये जो मेन्यू 1 है वही है। तो अब आप इसकी जगह क्या लिखना चाहते हो वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। आपको सिंपली इस मेन्यू 1 को हटा देना है यहाँ पर से, और हटाने के बाद आपका ब्लॉग क्या है, आप उस टैब पर क्या देना चाहते हो वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो मैं सिंपली मेरा ब्लॉग है अर्निंग के ऊपर, तो मैं दूंगा मेक मनी ऑनलाइन।
मेक मनी ऑनलाइन। और उसके बाद एक बार हम यहाँ पर से सेव थीम कर देते हैं और उसके बाद हम चलते हैं ब्लॉग पर। यहाँ पर क्लिक करता हूँ मैं होम पर और यहाँ पर आप देख सकते हो मेक मनी ऑनलाइन आ चुका है। तो इसी तरह से आप इन सारे टैब्स को भी चेंज कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं फिर से वहीं पर। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने फर्स्ट वाला जो है टैब था उसमें मैंने दिया है मेक मनी ऑनलाइन। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ड्रॉप डाउन मेन्यू है ये, मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आते ही यहाँ पर तीन आपको और ऑप्शंस आते हैं। तो यहाँ पर अगर आप कुछ लगा रखना चाहते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो drop down menu, drop menu, तो आपको इसे डिलीट कर देना है। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आप जो देना चाहते हो, जो रखना चाहते हो, जो भी आप वहाँ पर देना चाहते हो वो आपको वहाँ पर टाइप करना है। फॉर एग्जांपल मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर यूट्यूब और उसके बाद सेव थीम कर दीजिए। फिर से चलते हैं ब्लॉग पर, यहाँ पर एक बार कर लेते हैं रीलोड और हम देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो यूट्यूब। तो यहाँ पर आते ही तीन ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप अगर कुछ भी देना चाहते हो तो वो आप कैसे दोगे, तो चलिए बताता हूँ। इसके लिए आपको आना है फिर से वापस वहीं पर और यहाँ पर आप देखो यहाँ पर आपने लिखा था यूट्यूब, यहाँ पर लिखा था आपने। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ड्रॉप डाउन मेन्यू 1 2 3, तो आपको यहाँ पर से लिखना है जो भी, मतलब कोई अगर यूट्यूब पर आए तो उन्हें उसके नीचे क्या मिलना चाहिए उसके अंदर, तो आपको यहाँ पर वो लिखना है। अगर आप चाहो तो लिख सकते हो, अगर नहीं आप नहीं चाहते ड्रॉप डाउन मेन्यू तो आप इजीली यहाँ पर से इस तरह से डिलीट कर सकते हो। तो चलिए आपको दिखाने के लिए कुछ लिखकर आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने बस ऐसे ही कुछ लिख दिया है। उसके बाद सेव थीम कर देता हूँ। फिर से चलते हैं ब्लॉग पर, यहाँ पर कर लेते हैं एक बार रीलोड और रीलोड कर लेने के बाद अब आप यहाँ पर देखिए यूट्यूब है। तो मैं जैसे ही यहाँ पर अपना माउस का कर्सर ले जाता हूँ तो आप देख सकते हो how to earn with YouTube, YouTube income, you क्या है, how to YouTube. तो ये अभी अभी मैंने यहाँ पर दिया है, तो आप चाहे तो इस तरह से दे सकते हो। यहाँ पर आप देखिए ड्रॉप मेन्यू, यहाँ पर भी आप दे सकते हो। ये अगर आप चाहते हो उस ड्रॉप डाउन मेन्यू को हटाना तो आपको सिंपली यहाँ पर से देखिए इस ड्रॉप डाउन मेन्यू पे मैंने लिखा था यूट्यूब, तो आपको यहाँ पर से लेकर यहाँ तक यहाँ तक आपको जो है वो डिलीट कर देना है और डिलीट करके आपको सेव कर देना है, तो आपका जो ड्रॉप डाउन मेन्यू है वो चला जाएगा। तो दोस्तों आपको अपने ब्लॉग के हिसाब से मैंने जो पेजेस बनाना बताया है आपको, और मैंने आपको ये जो ड्रॉप डाउन मेन्यूज थे, ये जो थीम कस्टमाइजेशन थी, वो आपको अपने ब्लॉग के हिसाब से आपको अच्छे से करना है दोस्तों।
तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन बाकी रह गई है इस थीम की, मतलब लेयर्स जो होते हैं वो बाकी रह गए हैं, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लूंगा। ये वीडियो पहले ही लंबी हो चुकी है। दोस्तों आपको अपने ब्लॉग के हिसाब से आपको कस्टमाइजेशन अब करनी होगी। दोस्तों मैंने तो आपको बताया है कैसे करना, लेकिन आपको अब अपने ब्लॉग के हिसाब से आपको करना है। और दोस्तों इस थीम की थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन अभी बाकी रह गई है दोस्तों, I mean layout के ऊपर। तो दोस्तों वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी लंबी हो गई है। तो दोस्तों आने वाले वीडियो में हम बचा कुचा कस्टमाइजेशन करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे अपने ब्लॉग के लिए पोस्ट लिखना है, SEO friendly आपको कैसे अच्छे से आर्टिकल लिखना है अपने ब्लॉग के लिए ताकि वो जल्द से जल्द रैंक कर जाए, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, अगर आप चाहो तो इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको यहाँ पर इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहते हैं। सो या गाइस, जल्दी मिलेगी आपको next video. Till then thanks a lot for watching, bye bye.